दोस्तों, आज हम छत्तीसगढ़ की स्थिति एवं विस्तार के बारे में जानेंगे। तो इसको जानने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप इसको पढ़ने से पहले ज्योग्राफी का एक सीरीज़ देखेंगे जहां पे अक्षांश एवं देशांतर रेखाओं के बारे में मैंने चर्चा किया है, तो वो आप देखेंगे तो ये इसको आप बहुत बेहतर समझ पाएंगे। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ अगर हम देखें तो भारत का एक राज्य है और भारत जो है एशिया महाद्वीप का एक हिस्सा है। भारत क्या है? एशिया महाद्वीप का हिस्सा है। तो अगर पूरे पृथ्वी की हम बात करें, सपोज ये हमारी पृथ्वी है, इस पृथ्वी में सात महाद्वीप हैं और कम से कम 200 से अधिक देश हैं और लगभग कई हजार द्वीप हैं। तो अलग-अलग स्थान पर हैं पृथ्वी के। ठीक है, कोई यहाँ पे होगा, कोई यहाँ पे होगा, कोई यहाँ पे होगा, कोई यहाँ पे होगा। अलग-अलग स्थानों पर पृथ्वी में क्या है, अलग-अलग देशों की स्थिति है, अलग-अलग प्रांतों की स्थिति है। उसमें छत्तीसगढ़ जो है हमारा भारत का एक प्रांत है। तो भारत की स्थिति अगर हम यहाँ पे देखें तो इसको जानने के लिए या लोकेशन को जानने के लिए हमें बहुत ज़रूरी होता है अक्षांश और देशांतर को जानना। तो यहाँ पे पृथ्वी के बीचों बीच इसको दो बराबर भागों में बांटते हुए एक अक्षांश रेखा खींची गई है, जिसको हम बोलते हैं जीरो डिग्री की अक्षांश रेखा। ठीक है, इस पर आज मैं ज़्यादा चर्चा नहीं कर रहा हूं क्योंकि भूगोल के सीरीज पर मैंने चर्चा की है। तो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा जो पूरे पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट देती है, इसीलिए इसे भूमध्य रेखा कहते हैं, क्योंकि ये भू को क्या करती है, मध्य में डिवाइड करती है। तो इसके ऊपर वाला जो भाग है ये कहलाता है उत्तरी गोलार्ध। ये क्या कहलाता है? उत्तरी गोलार्ध कहलाता है, नॉर्थ हेमिस्फीयर। और इसके नीचे वाला भाग दक्षिणी गोलार्ध कहलाता है। ठीक है, इसके बीचों बीच ऊर्ध्वाधर एक और रेखा खींची गई है जिसको हम बोलते हैं जीरो डिग्री देशांतर रेखा। क्या बोलते हैं? जीरो डिग्री देशांतर रेखा। तो ये जो देशांतर रेखा है जीरो डिग्री की, ये भी पृथ्वी को दो हिस्सों में क्या करती है, देखती है कि इसके इस तरफ पूर्वी भाग है, इसके इस तरफ क्या है, पूर्वी गोलार्ध, और इधर क्या है, पश्चिमी गोलार्ध। तो इसको हम पूर्वी गोलार्ध कह सकते हैं और इसको क्या कहते हैं, पश्चिमी गोलार्ध। तो पृथ्वी को चार गोलार्धों में देखा जा सकता है। ये उत्तरी गोलार्ध है, ये दक्षिणी गोलार्ध है, ये पूर्वी गोलार्ध है और ये पश्चिमी गोलार्ध है। ये चार गोलार्ध हमारे पृथ्वी में। तो भारत की जो स्थिति है वो यहां पर है। भारत कहां पर है? उत्तर से ऊपर और इधर जीरो से नीचे, इस जीरो से ऊपर है और इस जीरो के पूर्व में है। तो यहां पे हमारा भारत है, ये ये हमारा भारत। ठीक है, तो भारत जो है वो यहां से जीरो के बाद आठ डिग्री चार मिनट से शुरू होता है।
और सैंतीस डिग्री छह मिनट पे खत्म हो जाता है। तो भारत की अगर आप अक्षांशीय विस्तार की बात करें तो 8 डिग्री 4 मिनट से सैंतीस डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश। अगर हम यहां पे अक्षांश ना लगाएं कि 8 डिग्री 4 मिनट और सैंतीस डिग्री 6 मिनट हम कहें तो वो यहां पे भी होगा। यहां पे भी जीरो है, वन टू थ्री करके एट आएगा और एट के बाद यहां पे थर्टी सेवन आएगा। तो यहां पर भी क्या हो सकता है, भारत की स्थिति हो सकती है। इसलिए दिशा लगाना बहुत जरूरी है। तो 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ लैटिट्यूड से सैंतीस डिग्री 6 मिनट नॉर्थ लैटिट्यूड, ये भारत का अक्षांशीय विस्तार है। और देशांतरी विस्तार भारत का अगर हम देखें तो अड़सठ डिग्री 7 मिनट से संतानवे डिग्री 25 मिनट है। ठीक है, अड़सठ डिग्री 7 मिनट से संतानवे डिग्री 25 मिनट। यहां पर गौर करने वाली बात है, अगर आप यहां पे पूर्वी देशांतर ना लिखें तो वो ये पश्चिमी देशांतर में भी होगा। यहां पे भी आप इधर जाएंगे तो एक 68 डिग्री होगा और 97.25 मिनट भी होगा। इसलिए यहां पे आपको याद रखना है कि ये क्या है, पूर्वी देशांतर है। अड़सठ डिग्री 7 मिनट पूर्वी देशांतर और संतानवे डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर। तो भारत का विस्तार 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश, अड़सठ डिग्री 7 मिनट पूर्वी देशांतर से संतानवे डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर। ठीक है, यहां पर एक बात और समझिए, अगर, अगर मैं कहूं कि 8 डिग्री 4 मिनट से भारत शुरू होता है और सैंतीस डिग्री 6 मिनट पर खत्म होता है और देशांतरी विस्तार ना बताया जाए, मतलब देशांतर का आप इस्तेमाल ना करें, तब भी आप परफेक्ट लोकेशन नहीं निकाल सकते। कैसे? क्योंकि ये जो 8 डिग्री 4 मिनट होगा ये पूरे पृथ्वी पर होगा। ये, ये क्या होगा, पूरे पृथ्वी पर एक वृत्त होगा। मतलब ये जो बिंदु है पृथ्वी के अलग-अलग हिस्से में है। ठीक है, मतलब भारत कहीं पे भी शुरू हो सकता है। इसलिए हम क्या करते हैं, एग्जैक्ट स्थिति बताने के लिए देशांतर रेखाओं का भी इस्तेमाल करते हैं। तो किसी भी देश की या राज्य की स्थिति बनाने के लिए अक्षांश या देशांतर का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखो यहां पर छत्तीसगढ़ है, ये भारत के यहां पर, तो इसका मतलब होगा 8 के बाद और 37 से नीचे छत्तीसगढ़ का विस्तार होगा, और इधर 68 के बाद और संतानवे से पहले। ठीक है, इतना समझ में आया? तो अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो ये छत्तीसगढ़ है हमारा। छत्तीसगढ़ का एक प्रतिरूप हम बना लेते हैं, ये छत्तीसगढ़, क्लियर है? ये हमारा क्या है, छत्तीसगढ़ है। तो छत्तीसगढ़ जो शुरू होता है यहां से और यहां पर खत्म होता है अक्षांश में, और देशांतर में यहां पे ये सबसे इसका पश्चिमी बिंदु है और यहां पे इसका सबसे पूर्वी बिंदु है। ठीक है, तो अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो इसका सबसे उत्तरी बिंदु जो है वो बलरामपुर जिले में पड़ता है। वो कहां पड़ता है? बलरामपुर जिले में। सबसे पूर्वी बिंदु पड़ता है जसपुर जिले में।
पश्चिमी बिंदु पड़ता है बीजापुर जिले में और इसका दक्षिणी बिंदु है सुकमा जिले में। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ हमारा शुरू होता है 17 डिग्री 46 मिनट से 24 डिग्री 5 मिनट, 17:46 से 24:05 उत्तरी अक्षांश। छत्तीसगढ़ का विस्तार कहाँ है? 17 डिग्री 46 मिनट से 24 डिग्री 5 मिनट उत्तरी अक्षांश। और इसका देशांतरी विस्तार है 80 डिग्री 15 मिनट से 80 15 से 80 डिग्री 15 मिनट से 84 डिग्री 25 मिनट, ये छत्तीसगढ़ का देशांतरी विस्तार है। तो अक्षांशीय विस्तार कितना है? 17 46 से 24 5 और 80 15 से 84 25 देशांतरी विस्तार है। तो ये पूर्वी देशांतर है। ये क्या है आपका? पूर्वी देशांतर। ये भी पूर्वी देशांतर है और ये आपका उत्तरी अक्षांश है और ये भी आपका क्या है? उत्तरी अक्षांश। ठीक है, तो 17 डिग्री 46 मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर 24 डिग्री 5 मिनट उत्तरी अक्षांश, 80 डिग्री 15 मिनट पूर्वी देशांतर से 24 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर। ठीक है, तो देखो 80 से 84 4 डिग्री देशांतर और 17 से 24, ठीक है, लगभग 7 डिग्री देशांतर। इसका मतलब ये हुआ छत्तीसगढ़ का अक्षांशीय विस्तार क्या है? अधिक है, देशांतरी विस्तार कम है। ठीक है, अगर हम अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार की बात करें तो छत्तीसगढ़ की अक्षांशीय स्थिति क्या है? देशांतरी स्थिति से अधिक है। क्लियर है? तो ये जो दूरी है वो अधिक है उत्तर से दक्षिण के, और ये जो दूरी है 700 किलोमीटर से अधिक है। छत्तीसगढ़ में अगर आपको बलरामपुर से लेकर के सुकमा तक जाना है तो आपको 700 किलोमीटर से अधिक की दूरी तय करनी पड़ेगी। जबकि अगर आप पश्चिम से पूर्व जाते हो तो सबसे सर्वाधिक दूरी छत्तीसगढ़ की पश्चिम से पूर्व में ये है 435 किलोमीटर, 435 किलोमीटर। तो छत्तीसगढ़ का उत्तर से दक्षिण विस्तार 700 किलोमीटर है, पूर्व से पश्चिम विस्तार 435 किलोमीटर है। और इसके साथ पूरे छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल, ये जो पूरा एरिया है छत्तीसगढ़ का, ये है 135 192 वर्ग किलोमीटर, 135 192, 135 192। इसका मतलब एक लाख पैंतीस हजार एक सौ बयानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है छत्तीसगढ़ का। और इस पूरे भारत का क्षेत्रफल का, ये छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल पूरे भारत के क्षेत्रफल का 4.11% है। कितना है? 4.11% या 4.11%। और मध्य प्रदेश राज्य का छत्तीसगढ़ जो है वो मध्य प्रदेश राज्य से टूटकर बना है और मध्य प्रदेश राज्य का ये 30 प्रतिशत से अधिक है, ये 30.47 परसेंट है। कितना है? 30.47 परसेंट छत्तीसगढ़। ठीक है, तो ये हो गया छत्तीसगढ़ की स्थिति एवं विस्तार। ठीक है, अब हम देखते हैं कि छत्तीसगढ़ के आसपास कौन-कौन से अलग राज्य हैं। और तो यहां पर यह बात गौर करने वाली है कि छत्तीसगढ़ के पास कोई भी समुद्री सीमा नहीं है। ये किसी भी समुद्री या किसी दूसरे देश की सीमा को साझा नहीं करता है। छत्तीसगढ़ जो है ये एक लैंड लॉक्ड स्टेट है, अर्थात भू आवेष्टित राज्य है। किसी भी देश की सीमा को नहीं छूता है, ना ही किसी भी समुद्री सीमा को स्पर्श करता है। ठीक है, तो ये चारों तरफ भारत के अन्य राज्यों से घिरा हुआ है छत्तीसगढ़। ठीक है, अलग-अलग राज्यों से घिरा हुआ। देखते हैं सबसे पहले, देखिए सबसे यहां से हम शुरू करते हैं। कहां से शुरू करते हैं? इधर से शुरू करते हैं, इधर से। ठीक है, तो यहां पे बीजापुर से ये और राजनांदगांव तक, बीजापुर से राजनांदगांव तक छत्तीसगढ़ महाराष्ट्र से लगा हुआ है। महाराष्ट्र अर्थात इसके पश्चिम भाग में महाराष्ट्र है। ठीक है, और राजनांदगांव से लेकर के बलरामपुर तक, सॉरी सूरजपुर तक, ठीक है, राजनांदगांव से सूरजपुर तक यहां पे मध्य प्रदेश लगा हुआ है। ये क्या लगा हुआ है? मध्य प्रदेश। ठीक है, तो पश्चिम में देखेंगे आप महाराष्ट्र है और मध्य प्रदेश है। ठीक है, किन किन जिलों को छूता है महाराष्ट्र? ठीक है, तो ये बीजापुर को छूता है। क्लियर है, ये किसको छूता है? बीजापुर को छूता है, नारायणपुर को छूता है, कांकेर को छूता है और राजनांदगांव को स्पर्श करता है। चार जिलों से महाराष्ट्र लगा हुआ है, राजनांदगांव, कांकेर, नारायणपुर और बीजापुर। क्लियर है। इसके बाद अगर आप ऊपर देखें मध्य मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश जो है ये राजनांदगांव को स्पर्श करता है, ये राजनांदगांव है, ये कवर्धा को स्पर्श करता है, मुंगेली को स्पर्श करता है, बिलासपुर को करता है, कोरिया को करता है, ठीक है, कोरिया को करता है, सूरजपुर को करता है और यहां पे बलरामपुर को भी स्पर्श करता है। तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, सात जिलों को मध्य प्रदेश क्या करता है? स्पर्श करता है। राजनांदगांव, कवर्धा, मुंगेली, बिलासपुर, कोरिया, सूरजपुर और बलरामपुर। क्लियर है? इन सात राज्यों को मध्य प्रदेश स्पर्श करता है।
उसके बाद उसके बाद जब आप देखेंगे यहां पे, तो यहां पे उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश छत्तीसगढ़ के केवल बलरामपुर जिले को छूता है। केवल किसको छूता है? बलरामपुर जिले को। ठीक है, छत्तीसगढ़ जो है, उत्तर प्रदेश छत्तीसगढ़ के केवल बलरामपुर जिले को स्पर्श करता है। तो ये हो गए तीन राज्य, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। उसके बाद यहां जसपुर तक ये है झारखंड। ये क्या है? झारखंड, झारखंड राज्य है। क्या है? झारखंड। तो ये हो गया आपका झारखंड छूता है बलरामपुर को और जसपुर को, ये दो जिलों को। किसको छूता है? झारखंड, बलरामपुर को और जसपुर को, इन दो जिलों को छूता है। और इसका जो पूरा पूर्वी भाग है, सुकमा तक का क्षेत्र, यहां पर स्पर्श होता है उड़ीसा। उड़ीसा एक राज्य है। कौन सा राज्य है? उड़ीसा। ठीक है, उड़ीसा ये राज्य। उसके बाद उड़ीसा के बाद यहां पे आंध्र प्रदेश है जो सुकमा को स्पर्श करता है, और यहां पे तेलंगाना, यहां पर क्या है? तेलंगाना। तो इस प्रकार देखेंगे महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। तो अगर इनकी गिनती करें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, छत्तीसगढ़ के सात पड़ोसी राज्य हैं। कितने राज्य हैं? सात पड़ोसी राज्य छत्तीसगढ़ में। ठीक है, अब यहां पर उड़ीसा देखो किसको स्पर्श करता है, तो ये जसपुर को स्पर्श करता है पहला, फिर रायगढ़ को स्पर्श करता है दूसरा, फिर महासमुंद को स्पर्श करता है तीसरा, गरियाबंद को स्पर्श करता है चौथा, यहां पे थोड़ा सा हिस्सा धमतरी को स्पर्श करता है पांचवा। एक, दो, तीन, चार, पांच, धमतरी। धमतरी के बाद कांकेर को स्पर्श नहीं करता है उड़ीसा, सीधा कोंडागांव को छह, बस्तर सात और सुकमा आठ। इन आठ राज्यों को कौन स्पर्श करता है? उड़ीसा। सर्वाधिक, सबसे ज्यादा जिलों को, सॉरी, सबसे ज्यादा जिलों को कौन स्पर्श करता है? उड़ीसा स्पर्श करता है। ठीक है, सुकमा को, बस्तर को, कांकेर को, धमतरी को, गरियाबंद को, महासमुंद को, रायगढ़ को और जसपुर को। तो सबसे बड़ी राज्य सीमा किसकी है? उड़ीसा की, छत्तीसगढ़ के साथ। छत्तीसगढ़ के साथ सबसे बड़ी राज्य सीमा किसकी? उड़ीसा की है। आठ जिलों को क्या करता है? यह स्पर्श करता है। आंध्र प्रदेश जो है वो सुकमा के केवल कुछ ही भाग को स्पर्श करता है। तो आंध्र प्रदेश केवल सुकमा से क्या होता है? स्पर्श करता है। सुकमा के साथ क्या बनाता है? ये सीमा बनाता है। जबकि तेलंगाना सुकमा और बीजापुर दोनों के साथ, सुकमा और बीजापुर दोनों के साथ। क्लियर है? सुकमा और बीजापुर दोनों के साथ क्या करता है? स्पर्श करता है। ठीक है, सबसे कम राज्य सीमा किसकी है? धमतरी की। जिले से अगर बात करें तो धमतरी सबसे कम छूता है। सबसे कम सीमा किसकी है? धमतरी जिले की। सबसे कम किसकी है? धमतरी जिले की है। उसके बाद आंध्र प्रदेश। और सबसे ज्यादा सीमा अगर आप देखेंगे तो यहां पे देखो उड़ीसा जिले की, उड़ीसा राज्य की। किसकी है? उड़ीसा राज्य की। क्लियर है? इतनी बात समझ में आई? ठीक है, ये हमारे क्या हो गए? पड़ोसी राज्य हो गए। क्लियर है? किनको किनको छूते हैं, किन किन जिलों को, ये भी बात क्लियर हो गई। अब यहां पर एक चीज देखिए कि हमने क्या देखा छत्तीसगढ़ की स्थिति में विस्तार में, कि स्थिति और विस्तार में हमने देखा 17 डिग्री 46 मिनट से 24 डिग्री 5 मिनट उत्तरी अक्षांश, अस्सी पंद्रह से चौरासी पच्चीस पूर्वी देशांतर, ये हमने देखा। ठीक है, तो यहां पर देखिए जो कर्क रेखा है, कर्क रेखा हमने भूगोल के पार्ट में देखा था, तो कर्क रेखा जो है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, किसको बोलते हैं? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहा जाता है। तो जो कर्क रेखा है वो छत्तीसगढ़ के उत्तरी हिस्से से गुजरती है। देखो यहां पे आएगा 17 है, 18, 19, 20, 21, 22 और ये 23, तो यहां कहीं पे साढ़े तेईस डिग्री क्या होगा, कर्क रेखा छत्तीसगढ़ से गुजरेगी। तो आपको ध्यान रखना है कि कर्क रेखा छत्तीसगढ़ के उत्तरी भाग से गुजरती है, अर्थात कर्क रेखा छत्तीसगढ़ के सरगुजा संभाग से गुजरती। कहां से गुजरती है? सरगुजा संभाग। और सरगुजा संभाग के तीन जिलों से गुजरती। कितने जिलों से? तीन जिलों से। देखो कौन कौन से जिले। ये मान लिया हमने कर्क रेखा, ये ये कर्क रेखा है। तो कर्क रेखा जो है वो गुजरती है आपका कोरिया से, ठीक है, दूसरा सूरजपुर से और तीसरा बलरामपुर से। इन तीन जिलों से होकर कर्क रेखा गुजरती छत्तीसगढ़ में। ठीक है, कर्क रेखा छत्तीसगढ़ के उत्तरी हिस्से से गुजरती है, कोरिया, सूरजपुर और बलरामपुर से। ठीक है, उसके बाद एक देशांतर रेखा है जो भारत का मानक समय है। भारत का एक मानक समय है that is साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। ये इलाहाबाद के निकट नैनी से होकर गुजरता है, सबसे करीब में इलाहाबाद के निकट नैनी से होकर। और छत्तीसगढ़ चूंकि 80 से चौरासी है, इसका मतलब साढ़े बयासी कहीं से यह क्या गुजरेगा, ये देशांतर रेखा गुजरेगा। ठीक है, जो भारत का मानक समय रेखा है। इसके बारे में और जानकारी प्राप्त करने के लिए आप भूगोल का सीरीज देखिए। ठीक है, अभी हम देखते हैं कि किस किस जिले से ये गुजरता है। तो देशांतर रेखा जो है साढ़े बयासी डिग्री की, जिसका नाम है IST, Indian standard time कहा गया है इसे। हमने क्या कहा, भारत का मानक समय क्या निर्धारित किया है, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। उसके पीछे कुछ रीजन है, उसके लिए आप भूगोल का सीरीज देखिए। IST, तो ये गुजरता है थोड़ा सा सूरजपुर से, सूरजपुर, फिर उसके बाद कोरिया, फिर उसके बाद कोरबा, फिर जांजगीर चांपा, फिर बलौदा बाजार, फिर महासमुंद और फिर गरियाबंद। इन सात जिलों से IST क्या होती है, गुजरती है। किससे किससे? सूरजपुर से, कोरिया से, कोरबा से, जांजगीर चांपा से, बलौदा बाजार से, महासमुंद से और आपका गरियाबंद से। इन सात जिलों से होकर कौन सी रेखा गुजरती है? साढ़े बयासी डिग्री की पूर्वी देशांतर IST। ठीक है, और देखो यहां पर ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को काट रही हैं, तो ये जो आपका IST है और कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये दोनों कोरिया जिले में एक दूसरे को स्पर्श करती। कहां स्पर्श करती? कोरिया जिले में। कोरिया जिले में एक दूसरे को क्या करती? काटती है। ठीक है, छत्तीसगढ़ में बहुत सारा डाउट है इसके पीछे। कुछ लोग बोलते हैं कि सूरजपुर में काटती है, कुछ लोग बोलते हैं कोरिया में काटती है, लेकिन ऑथेंटिक रूप से ये कहां पे स्पर्श करती है? कोरिया में स्पर्श करती है। कहां पे? कोरिया में कर्क रेखा को काटती है। क्लियर है? तो ये हमने आज छत्तीसगढ़ को जाना। देख लेते हैं एक बार क्विक रिवाइज कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ की स्थिति एवं विस्तार हमने आज जाना। पूरे पृथ्वी में छत्तीसगढ़ की स्थिति कहाँ है? तो उत्तरी में और पूर्वी गोलार्ध में। छत्तीसगढ़ कहाँ पे है? उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है, क्योंकि भारत भी कहाँ पे है? उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है। ठीक है, भारत का विस्तार आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह मिनट है, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। तो यहीं कहीं बीच में हमारा छत्तीसगढ़ भी पड़ेगा। तो छत्तीसगढ़ जो है वो सत्रह डिग्री छियालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से चौबीस डिग्री पांच मिनट उत्तरी अक्षांश, अस्सी डिग्री पंद्रह मिनट पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। ठीक है, छत्तीसगढ़ में देखो आप अक्षांशीय विस्तार अधिक है, देशांतरी विस्तार कम है। सात सौ से अधिक किलोमीटर की लंबाई है इसकी, और इधर से अगर आप इधर जाएंगे तो देशांतरी विस्तार है चार सौ पैंतीस किलोमीटर, और इसके साथ एक सौ पैंतीस, एक सौ बयानवे वर्ग किलोमीटर का छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल है। ठीक है, क्षेत्रफल के आधार पर छत्तीसगढ़ भारत का दसवां बड़ा राज्य है। कितना बड़ा राज्य है? दसवां बड़ा राज्य है छत्तीसगढ़, और पूरे भारत का चार पॉइंट वन वन प्रतिशत है। पूरे भारत का कितना है? चार पॉइंट वन वन प्रतिशत। क्लियर है? मध्य प्रदेश से पृथक होकर छत्तीसगढ़ का निर्माण किया गया है, तो ये तीस दशमलव चार सात प्रतिशत किसका है? मध्य प्रदेश का, thirty point four seven percent. Clear है? छत्तीसगढ़ से कर्क रेखा गुजरती है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, सूरजपुर से, कोरिया से और बलरामपुर से। साढ़े बयासी डिग्री की IST रेखा गुजरती है, देशांतर रेखा, सूरजपुर से, कोरिया से, कोरबा से, जांजगीर चांपा से, बलौदा बाजार से, महासमुंद से और गरियाबंद से। इन सात जिलों से होकर कौन गुजरती है? आपकी पूर्वी देशांतर साढ़े बयासी डिग्री की IST। ठीक है, अगर हम पड़ोसी राज्यों की बात करें तो तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, और आंध्र प्रदेश। इसके साथ ही सात राज्यों से कौन जुड़ता है? छत्तीसगढ़ जुड़ता है। कौन कौन से जिले छूते हैं? तो देखो, तेलंगाना को छूता है सुकमा और बीजापुर, महाराष्ट्र को छूता है बीजापुर, नारायणपुर, कांकेर और राजनांदगांव। मध्य प्रदेश को राजनांदगांव, ठीक है, कवर्धा, मुंगेली, बिलासपुर, कोरिया, सूरजपुर और बलरामपुर, ये सात जिलों से मध्य प्रदेश लगा हुआ है। ठीक है, उत्तर प्रदेश केवल बलरामपुर को स्पर्श करता है। झारखंड जो है वो बलरामपुर और जशपुर दोनों को। उड़ीसा आठ जिलों से लगा हुआ है, जशपुर से, रायगढ़ से, महासमुंद से, गरियाबंद से, धमतरी से, कोंडागांव से, बस्तर से, सुकमा से। तो चार ये और चार ये। इस प्रकार आज हमने छत्तीसगढ़ को देखा। बाकी बातें हम अगले पार्ट में देखेंगे। धन्यवाद।